आजम खान अपने बेटे अब्दुल्ला आजम और पत्नी तंजीम फातिमा के साथ जेल में बंध हैं लेकिन फिर भी मुश्किले लगातार बढ़ती नजर आ रही हैं समाजवादी पार्टी की वरिष्ट नेता महम्मद आजम खान को एक बार फिर्श जोरदार जटका लगा है दरसल रामपूर की MPML1 कोट ने आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम खान की जमानत अरजी को खारिच कर दिया यह मामला साल 2022 में दर्च कराया गया था इसमें आरोप था कि उत्तर प्रदेश सरकार में नगर विकास मंत्री रहते आजम खान ने रामपूर नगर पालिका की सफाई मशीन अपनी जोहर यूनिवर्सिटी में इस्तमाल की और वही पर बात में जमीन के अंदर दबा दी जि कंबन में अब्दुल्ला आजम खां और आजम खां दोनों आरूपी थे और इनकी जमानत स्टेशन कोट में लगाई गए जिस पर आज मनी नेले का फैसला आया है जोनों की जमानत खारिश करने गए गया ग्राउंट था खारिश करने का जो बेल का था कि में जोहर जो मशीने इशू करवाई थी उसमें एक मशीन गोवी पाई गए थी बहुत सारे सारे ग्रांस थे जिनको द्रश्टिकत रखते हुए मनी नेले द्वारा जमानत खारिश की गई थी कौन सी कोट का फैसला है यह एसी एक्ट एम्पी एमिले जो कोट है हमारी रामपुर की व द्रसली केस 2022 में दर्श किया गया था और इसी केस को लेकर आजम खान और अब्दुल्ला ने कोट में जमानत याचिका दाखिल की थी सरकारी वकील सीमा राणा ने बताया कि मशीन को जोहर यूनिवर्सिटी से बरामत किया गया था वो जोहर कैमपस से रिकवर की गई थी और भी बहुत सारे ग्राउंड को देखते हुए कोट ने दोनों की जमानत अरजी को खारिच कर दिया है बताया जा रहा है कि इस मामले म की मशीन को रिकवर किया गया था और इस पर अभ्योग दर्ज कराया गया था यानि जेल में परिवार बंद है लेकिन आजम खान की मुश्किलें लगातार बढ़ती नजर आ रही है और अब जमानत अरजी भी खारिच हो गई है इस पर अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जर